नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anjana Chauhan.
दोस्तों आज मैं आपको जो बताने जा रही हूँ ना, मेरे तरीके से अगर इसी तरीके से बाल में लगाते रहना तो आपको जल्दी जल्दी क्या मतलब बहुत लेट तक आपको डाई की तरफ बिल्कुल भी नहीं जाना पड़ेगा, ठीक है। कम उम्र में, कम उम्र में देख रहे हैं बच्चों के कि चौदह चौदह साल में, पंद्रह पंद्रह साल में उनके सारे बाल सफ़ेद, ठीक है। अगर वो भी ऐसा करने लगेंगे ना, मैं गारंटी से कह सकती हूँ, हजार परसेंट गारंटी से कह सकती हूँ कि उनके जो है बाल जल्दी सफ़ेद होंगे ही नहीं, ठीक है। नेचुरल चीज़ थोड़ा सा लेट करती है, लेकिन जब करती कमाल ना तो फिर करती ही है, ठीक है। तो अब आपको लोहे की कढ़ाई लेना है और उसमें एक गिलास पानी डाल देना है। ऐसी ऐसी चीज़ें इसमें मैं डालने जा रही हूँ, जो आपके पास हो वो डाल दीजिएगा, जो नहीं है वो मत डालिएगा, लेकिन सारी चीज़ें आज ऐसी डालूंगी जो आपके पास होंगी ही होंगी, ठीक है। एलोवेरा ले रही हूँ फ्रेश, ठीक है। फ्रेश एलोवेरा चमत्कारिक रूप से काम करता है आपके बालों के ऊपर, ये घने करता है, लंबे करता है, मतलब हर चीज़। क्यों? क्योंकि इसमें बहुत सारे विटामिन है, बहुत सारा विटामिन, बहुत सारा खनिज पदार्थ इसमें भरा पड़ा है, ठीक है। ये आपके बालों को मॉइस्चराइजर भी करता है और सिल्की बनाता है, शाइनी बनाता है। दूसरी चीज, गंजे सर पे भी जो बाल उगा दे उसका नाम है भैया कलौंजी, ब्लैक सीड बोलते हैं। आज की जो रेमेडी होगी दोस्तों, ये बाल घने करेंगे, लंबे झड़ने से रोकेगा और आपके बाल को काला भी करेगा। देखते जाइएगा वीडियो। अब लीजिए एक चम्मच मेथी, कलौंजी मेथी, कोई कल्चर नहीं है जहां पे ये सीड नहीं जाना जाता कि ये काम क्या करता है। भाई बहुत पे अगर इसको खाने लगे तो आपके जीवन दान दे सकता है, हर बीमारी से आपको रोक के रख सकता है कलौंजी मेथी, और बालों के लिए तो वरदान का ही काम करता है, क्योंकि इसमें बहुत सारा कैल्शियम, बहुत सारा आयरन, सब कुछ होता है। विटामिन सी से भरपूर गुड़हल का फूल, थोड़ा सूखा है चाहे गीला है, जो भी है ले लीजिए, ठीक है। ज़्यादातर करके मतलब अगर ताज़ा है तो भी वही काम करता है, सूखा है तो भी वही काम करता है। इसका पाउडर भी बहुत अच्छी तरीके से काम करता है, जो मिल जाए वो ले लीजिए। इसका एक पेस्ट बनाइए, उसको पीस डालिए। अब पीसना क्यों है? क्योंकि जब खड़ा डालेंगे ना तो इतनी जल्दी कलौंजी मेथी का गुडनेस इस पानी में नहीं आ सकता। या तो आप ऐसा कर सकते हैं कि दो चार पाँच घंटे पहले गर्म पानी में कलौंजी मेथी को भिगो दीजिए। अचानक याद आता है, चलो ये वीडियो बनाते हैं और मैं बनाने लगती हूँ, ठीक है। लेकिन अगर आप इस तरह से कर रहे हैं तो कलौंजी मेथी को भिगो दीजिए, तो ज़्यादा ही मतलब उसमें कोई तत्व तो बचेगा ही नहीं, सब कुछ इसी में आ जाएगा, ठीक है। अब इसको गर्म पानी में डालना है दोस्तों, देखते जाइएगा इसमें क्या-क्या पड़ेगा। और आप इस चीज़ का यकीन माने कि ये आपके बाल झड़ना रोकेगा पंद्रह दिन में, ये मैं गारंटी दे रही हूँ। ऐसी ऐसी चीज़ें इसमें पड़ने जा रही हैं। भाई मुझे देखो, मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है एलोवेरा। उठाती हूँ उसको काट के एक रात पहले ज़रूर रखती हूँ, क्योंकि एक रात पहले रखना बहुत ज़रूरी होता है। तुरंत का तुरंत ताज़ा ताज़ा एलोवेरा अगर अपने बालों में लगाएंगे ना तो खुजली होने लगती बालों में। क्यों? क्योंकि उसमें जो पीला पीला पॉइजन होता है ना, वो आपके बाल में खुजली करने लगेगा। और चेहरे पे भी मत लगाएं, ठीक है।
तो एलोवेरा काटिए, पीसिए और तुरंत अपने बालों में लगा लीजिए अगर कहीं जाना है तो। आप जब बाल धोएंगे एकदम सिल्की स्मूथ शाइनी। अब इसमें पड़ेगा चाय पत्ती, चाय पत्ती पड़ेगा। चाय पत्ती में ऐसी चीज़, ऐसा खाद है, ऐसा पोषण है दोस्तों कि आपके बालों को मजबूत करेगा, घना करता है और आपके बालों को नेचुरल कलर देता है। ये नेचुरल कलर देने का काम करता है चाय पत्ती। इसमें कैफीन होता है, इसमें बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं। इसलिए जिस तरह से आप चाय पीते हो आपको एनर्जी आ जाती है चाय पीते ही, चाय कॉफ़ी, उसी तरीके से जब ये पानी आपके जब रोम छिद्र के अंदर जाएगा तो भैया मुरझाए जो मुरझाए पड़े हैं ना बाल, बस जान आ जाएगी। आंवला पाउडर जरूर डालिए, अभी देखते रहिएगा वीडियो दोस्तों। आंवला पाउडर भी जाएगा और इसमें फ्रेश आंवला भी जाएगा। फ्रेश आंवला मेरे पास रखा है भाई, गजब की चीज़ है फ्रेश आंवला। अपने बालों को जितनी जल्दी से जल्दी हो सकेगा ना, आप फ्रेश आंवला या पाउडर आंवला पाउडर से आप मजबूत बना सकते हो, ये आपके ऊपर है, ठीक है। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप अपने बालों में आंवला पाउडर मतलब किस तरीके से लगाते हो, कितना लगाते हो, जितना हो सके, जितनी बार हो सके, हफ्ते में तीन बार हो सके तीन बार लगाइए। अब ये आया भैया कॉफ़ी रानी। कॉफ़ी रानी का काम क्या है? एनर्जी देता है। किसको? जो बाल जो है टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, उनको एक डार्कनेस भी देगा और एक पोषण भी देगा, एक खाद भी देगा, ठीक है। देखो बाल अगर सफ़ेद हैं लेकिन बाल टूट रहे हैं, बाल रही नहीं जा रहे हैं, तो भाई उस काले का क्या मतलब, पहले उसको मजबूत करो, ठीक है। एक चम्मच कॉफ़ी इसमें मैं और डालूंगी, दो चम्मच चाय पत्ती, दो चम्मच कॉफ़ी इसमें पड़ी है और एक चम्मच भर करके आंवला पाउडर पड़ा है, एक चम्मच कलौंजी है, एक चम्मच मेथी है। एलोवेरा अपने बालों के लेंथ के हिसाब से एलोवेरा ले लीजिए, ठीक है। जब ये पानी जब अपने बच्चों को लगाएंगे ना तो समझ लीजिए कि वो भी खुश हो जाएंगे। ऐसा पानी कि तेल लगाने की जरूरत नहीं, ऐसा पानी कि लगा करके सो जाइए, ऐसा पानी कि दिन भर में दो चार बार लगा लीजिए, कोई ये नहीं कह सकता कि आपने अपने बालों में कुछ लगाया। क्यों? क्योंकि एलोवेरा पड़ गया है, ठीक है। अब देखिए इसकी शक्ल देखिए, अभी कोई शक्ल इसकी नहीं है, इसकी शक्ल भैया पिक्चर बाकी है अभी, इसकी शक्ल देखना भी कैसी। अब काटिए आंवला, फ्रेश आंवला, दो आंवला तीन आंवला जो भी है आपके पास, मतलब ज़्यादा नहीं, दो से तीन आंवला, क्योंकि पाउडर पड़ चुका है इसमें, ठीक है। लेकिन जो ये काम करता है ना फ्रेश आंवला, भैया क्या ही काम करता है। अब इसको चाहते हैं तो इसको क्रश कर लीजिए, लेकिन मैं क्रश नहीं करूंगी, बाद में देखिएगा कि मैं इस आंवले का कैसे करती हूँ, ठीक है। मैं कोई चीज़ जाया नहीं जाने देती, कोई चीज़ वेस्ट नहीं करती हूँ, बर्बाद नहीं होने देती हूँ, भैया काम ही यही है, ठीक है। हर चीज़ का पोषण मैं निकाल ही लेती हूँ, ठीक है। अब आपको क्या करना है, काट लिया है, थोड़ा छोटे कर लीजिए, छोटे कर लीजिएगा। उसके बाद आपको जो पानी है ना रखे हुए हैं, इसी कढ़ाई में आंवला डाल दीजिए। दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। अब इसको ढक करके एक रात के लिए रख दीजिए। अरे मैं तो दो दो डेढ़ दिन हो गया था, क्योंकि दूसरी चीज़ें हो जाती हैं। अब इसका कलर देखिए दोस्तों, क्या गजब का कलर आया। लगाएंगे इसके आगे डाई? नहीं लगाएंगे भाई, नहीं लगाएंगे आप, ठीक है। अब इसको छानिए, अगर पंद्रह साल का बच्चा है, कोई ऐसी चीज़ पड़ी है जो उसको नुकसान करेगा? आप बताइए, कोई ऐसी चीज़ नहीं पड़ी है जो बच्चों को नुकसान करेगा, बड़ों को नुकसान करेगा? नहीं, मैं तो हाथ से जल्दी जल्दी गार देती हूँ, चम्मच से छन्नी टूट जाती है, ठीक है। या तो कोई कॉटन का ऐसा कपड़ा रखें जो कि मतलब ख़राब हो तो कोई फर्क नहीं। अब देखिए ये जो आंवला है ना, अभी इसमें बहुत जान है, कलौंजी मेथी है, कोई चीज़ अभी इसमें मतलब सब कुछ तत्व तो है। अब मैं मिक्सी के जार में डालूंगी, थोड़ा सा पानी डालूंगी और इसको पीस करके इसका पेस्ट बना दूंगी, थोड़ा सा मतलब दरदरा मतलब पीस लूंगी। क्यों? आंवला, आंवला अभी पूरी तरह से खड़ा ही है, ठीक है, सारा विटामिन सी तो वेस्ट चला जाएगा। तो आंवला को पीस लूंगी। पीसने के बाद जो कलौंजी मेथी सब कुछ बचा हुआ है तो ये पूरा पानी में अच्छी तरीके से निकल आएगा, ठीक, उबालने उबालने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब ये पानी, ये पानी हो गया, बाल थोड़ा घने हैं ना तो इतना पानी पर्याप्त है मेरे लिए, ठीक है। ये इतना पानी मैं लगा डालती हूँ, इतना तो लग जाता है मेरे बालों में। दो बार मैं लगाती हूँ, एक बार लगाऊंगी सूख जाएगा, फिर लगा लूंगी, ठीक है। जो पहला वाला कटोरी में छाने थे ना, वो पानी वो बिल्कुल हाथ में लग जाता था ना, एकदम हाथ काला हो जाता था। दोबारा जो पानी डाल दिया, लेकिन है तो सब गुड़ ना, सब गुड़। अब ये कॉटन लीजिए या तो कोई ऐसी बोतल हो जिसमें छेद हो थोड़ा सा, बस गार गार के अपने बालों में लगाइए। लगाने के बाद सूख जाने दीजिएगा, सूख जाने के बाद तीन से चार घंटा बाद धो दीजिएगा, नहीं तो एक रात रखिए, गजब का फायदा मिलेगा।